हलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल स्टड़ी व्लॉग्स विशिवीद आज है दो मार्श दो हजार बाइस आज हम लोग बात करेंगे दो मार्श दो हजार बाइस के मोस्ट इंपोर्टेंट कोशन के बारे में पूरी वीडियो द्यान से देखिएगा और वीडियो यदि आ आपको पसंद आती हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और साथी साथ पहला आइकन को भी प्लेस करें जिससे की आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं चलिए शुरू करते हैं आज के कुश्चन को लेकिन उससे पहले कल के कुश्चन को देख लेते हैं कल का कुश्चन था मेरा पहला कुश्चन था कि किस मंत्राले के द्वारा भाषा संगम एप लौच किया गया है तो यह केंदरी सुच्छा मंत्राले द्वारा भाषा संगम एप लौच किया गया है सेकेंड कुश्चन था टाटा प्ले ने अ चलिए, आज के question को देखते हैं, आज का पहला point है हमारा कि राष्ट्री विज्यान दिवस का मना जाता है, तो यह 28 फरवरी को मना जाता है, राष्ट्री विज्यान दिवस क्यों मना जाता है? यह काफी लोग का confusion होता है, कुछ लोग कहते हैं कि रमन के जन्म के अवसर पर रा सीवी रमन ने रमन प्रवाओ की खोश की खोशा की थी, जिसके लिए उन्हें 1930 में नॉबल पुरास्कार से समानित किया गया था, ठीक है? रमन प्रवाओ की खोश के कारण ही राष्ट्री विज्यान दिवस मना जाता है, ठीक है? नॉबल पुरास्कार की उन्हें कम मिला थ तो 1930 में उन्हें नोबल प्रेस का मिला था अन्य दिवस अब देख लेते हैं चूंकि दिवस आया है तो यहां आपका फरवरी माह का अंतिम दिवस रहेगा फिर मार्श के हम लोग शुरू से पढ़ेंगे जब जब दिवस आएगे तो यह फरवरी माह का आपका लास्ट है क्योंकि 28 की फरवरी है 28 फरवरी में यह लास्ट आपका आया है तो पिछला जो revision हम कर लेते हैं जितने फरवरी में हम लोग ने दिवस पढ़े हैं विश्व आद्र भूमी दिवस दो फरवरी विश्व कैंसर दिवस चार फर्वरी थीम क्या रखी गई Close the Care Cap विश्व दलहन दिवस 10 फर्वरी राष्ट्रिय उत्पादक्ता दिवस 12 फर्वरी विश्व रेडियो दिवस 13 फर्वरी थीम क्या रखी गई Radio and Trust राष्ट्रिय महिला दिवस 13 फर्वरी 13 फर्वरी को 2 आपके दिवस विश्व रेडियो दिवस राष्ट्रिय महिला दिवस अन्ताराष्ट्रिय मात भासा दिवस 21 फर्वरी विश्व चंतन दिवस 22 फर्वरी केंदरी उत्पाद शुल्क दिवस 24 फर्वरी राष्ट्रिय प्रोटेन दिवस 27 फरेरी थीम क्या रखी गई Food for Trism फुट्रेरिज ठीक ये रखी गई तो ये सब दिवस आपके फर्वरी मार्ग के टोटल थे ये पूरे फर्वरी मार्ग के most important आपके दिवस है और important जो थीम थी वो मैंने लिख दिया और वो शरूर आप याद करिएगा अब हम आगे जब भी कोई दिवस पढ़ेंगे तो वो मार्ग का पढ़ेंगे मार्ग से ही शुरुबात करेंगे और आगे जैसे से चलते जाएंगे एक मार्ग से लेते हुए जो दिवस हमने पढ़ें वो साथ में लेते हुए चलेंगे तो यह दिवस आप लोग काम करिएगा तो यह दिवस पर नोट डाउन कर लिजिए और साथ ही साथ आप उसके थीम को भी नोट डाउन कर लिजिएगा जो इंपॉर्टन थीम होगी वहीं आप लिख लिजिएगा चले नेक्स पॉइंट की तरफ चलते हैं नेक्स पॉइंट है मैक्सिकन ओपन 2022 किस ने जीता है तो मैक्सिकन ओपन 2022 रॉफल मेडाल ने जीता है मैक्सिकन ओपन को और किस नाव से जाने जाते हैं इसे अका पुलो किताब भी कहा जाता है आपसे कोश्चन यह पूछा जा सकता है कि अका पुलो किताब किसे कहा जाता है तो मैक्सिकन ओपन को कहा जाता है अकापलो किताब ये इंपोर्टन है आपके लिए राफिल नडाल है क्या ये टेनिस खिलाड़ी है कहां के हैं इस्पेन के हैं ये जरूर याद रखेगा राफिल नडाल अगर नाम आता है तो कभी कभी यह भी आप से पूछा जाता है कि वह किस देश के खिलाड़ी है तो ये इस्पेन के हैं राफिल नडाल ने हाली में देखिए आउस्ट्रेलिया ओपें 2022 जीत कर सबसे ज़्यादा ग्रेंड स्लैम जीतने वारे खिलाड़ी बन गए हैं तो आउस्ट्रेलिया ओपें ने ओपें इन्होंने जीता है मैकसिकन ओपन इन्होंने जीता है ये आप याद रखिएगा कि आउस्ट्रेलिया ओपन जो मोस्ट इंपर्टेंट है जो ग्रेंड स्लैम होते हैं चार ग्रेंड स्लैम हमारे हैं पहला ग्रेंड स्लैम जो होता है वो आस्ट्रेलियन ओपन होता है, यहां आपका पुरुष में इन्हों ने जीता है, रॉफल नडाल ने, अब महिला में किसने जीता है, देखें आस्ट्रेलियन ओपन 2022, महिला एकल का किताब, क्रेंट स्लेम में किसने जीता, एसले बार्टी ने जीता, पुरुष में रॉफल लडाल को और क्या कहा जाता है इन्हें King of Clay Coat का जाता है Clay Coat का राजा कहा जाता है राफिल लडाल को ये भी आप जानते रहे हो सब्ता कि भाईश में कोशन पूछा जाए आपसे King of Clay Coat का राजा किसे कहते हैं तो राफेल लडाल को कहते हैं, क्योंकि कभी कोश्चन कभी भी कहां से आएगा, ये कुछ नहीं कहा जा सकता, आज के दोर में, कोश्चन का जो नीचर है, बिल्कुल चेंज हो गया है, कोई अनमान नहीं ला सकता, कहां से पूछा जाएगा, अब आपको क्या करना होता है, कि जो जीता की लड़ी उसको तो आप पढ़ेंगे, और जिसको हराया है, वो भी पढ़ना जरूरी हो जाता है, ठीक है, चलिए, नेक्ट कोश्चन देखते हैं, सेभी की पहली मैला अद्धश कौन बनी है, तो वो बनी है, मादवी पूरी बुच, सेभी की पहली मैला अद्ध देख लेते हैं, Securities and Exchange Board of India, ये फुल फॉर्म होता है, इस्थापना का भी है, इस्थापना को इस्थापना हुई है, मुख्याले कहा है इसका, तो मुंबई में इसका मुख्याले है, अन्य महिलाओं से संब्धित देख लेते हैं, चुकि ये महिला से संब्धित आया है, अन्य महिलाएं हम देख लेते हैं कहा कहा क्या बनी है, अध्यक कहा बनी है, कौन क्या बना है, तो अंतराश्च्टी ओलंपिक समिती आयोसी, एथलिट आयोग की अध्यश़् कौन बनी, एमा Help can change, यूरोपी संग की संसत की अध्यश कौन बनी है? रोबर्टा मैट सोला बनी है। भारत की लेखा महानी अंत्रक कौन बनी? सोनाली सिंग बनी है। भारती मैला होके टीम की कप्तान कौन बनी? सविता पुनिया बनी है। प्रदान मंत्री सुरक्षा चूक मामले की याँच समीती का अध्यच की से बना गया इंदू मलोत्रा मॉस्ट इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है इसको याद रखे रहेगा बिलकुल प्रदान मंत्री सुरक्षा चूक मामले की याँच समीती का अध्यच इंदू मलोत्रा चलिए, नेक्स्ट पॉइंट के तरफ चलते हैं दो सौ करोर रुपए के परिव्यव के साथ MSME, प्रद्योग की केंदर के स्थापना की घोशना कहा हुई है तो यह महारास्ट में हुई है अब देखे, MSME, क्या है यह मतलब इसका फुल फॉर्म होता है माइक्रो, स्मॉल, एंड मीडियम इंटर्प्राइज़ अर्थात सूच्म, लगू, और मध्यम, उद्यम इसका मतलब है तो 200 करोर रुपए के परिवए के साथ MSME, प्रद्योग की केंदर के इस्थापना की घोशना कहां भी महारास्ट में हुई है अब चुकि महारास्ट आया है तो महारास्ट के विशे में थोड़ा सा जान लेते हैं महाराष्ट की दिखे राजधानी 2 राजधानी आए एक मॉंबई है, जो समर कैपिटल है दूसरी नागपूर है, जो विंटर कैपिटल है मुख्य मंतरह कौन है महाराष्ट के उद्धर ठाकरे हैं जीले इंपोर्टेंट कौन है लुनार, उपवन, शिवसागर यहां की जीले हैं दर्रे कौन सी भोरगाट धालगाट हैं लोक निर्थे कौन से इंपोर्टेंट हैं लावडी, पुवाड़ा, कोली यहां का लोक निर्थे हैं, चर्चित स्थल कौन से हैं, औरंगाबाद, पुड़े, मुंबई, महाबलेश्वर, नासिक, औरंगाबाद में ही मैंने आपको बताया था कि दो गुफाएं हैं, एलोरा वह अजन्ता की गुफाएं हैं, आप से पूछा जाएं कि एलोरा वह अजन्ता की गुफाएं कहां हैं तो यह औरंगाबाद में हैं, औरंगाबाद कहां पड़ता हैं तो यह महाराष्ट मुणता हैं, इतनी चीज़े आप जाने रहेंगे, आप कोशिच करिये कि अगर स्ट प्रेटेड राजयपाल देख लीजिए, ठीक है, ये सब चीजे, थोड़ थोड़ चीजे जानते रही है, नेशनल पार्क है, वहाँ पे इंपोर्टेड तो वो देख लीजिए, इस से क्या आपका जो जियस है, वो ब्रॉड होगा, बढ़ेगा, ठीक है, बार बार आप देख सिंगापूर वेट लिफ्टेंग इंटरनेशनल दोजार बाईस, ये आयोजन किया गया, सिंगापूर वेट लिफ्टेंग इंटरनेशनल दोजार बाईस का आयोजन किया गया, भारत ने कुल कितने पतक जीते हैं, तो आठ पतक भारत ने जीते हैं, किसमें, छै गोल्ड ज कुल कितने पदक 8 पदक भारत नी जीते हैं कौन कौन से 6 गोल्ड यह आप जो रूद रखेगा 6 गोल्ड जीता है एक सिल्वर एक प्रांच यह इंपॉर्टेंट तीसरी चीच कि 6 गोल्ड में जो एक गोल्ड है यह किसका है मेरा वाई चानूर जीता है यह मॉस्ट इंपॉर् तो समीरन गुपता द्वरा किया जाएगा ठीक है समीरन गुपता अच्छा ट्विटर के CEO कौन है यह पराग अगरबाल है ट्विटर के CEO केंद्री मंत्री मंसुक मंडाविया ने बायो मेडिकल इनोवेशन पर ICMR-DHR नीती लौच किया किसने लौच किया है मंसुक मंडाविया ठीक है स्वास्थ मंत्री केंद्री स्वास्थ मंत्री है यह मंसुक मंडाविया इनके द्वारा बायो मेडिकल इनोवेशन पर ICMR-DHR नीती लॉंच की गई है ठीक, नेक्स कुश्चन साधिया तारिक ने मासको बुर्शू स्टार्स चेंपियंशिप 2022 में पदक जीता, कौन सा पदक गोल्ड जीता है इनोंने ठीक है, पहली चीज नाम याद रखिएगा साधिया तारिक किसने जीता, साधिया तारिक ने जीता है, क्या जीता गोल्ड जीता है इनोंने ठीक है, कौन सा चेंपियंशिप था मासको बुर्शू स्टार्स चेंपियंशिप 2022 चले, नेक्स कुश्चन देखते हैं चराड़ बद तरीके से टी प्लस वन, स्टोक निप्टां तंत्र को लागू करने वाला दूसरा देश कौन बना है तो दूसरा देश भारत बना है अब पहला देश कौन बना फिन? पहला देश चाइना बना है चले, लस्ट क寶्चन देखते हैं भारत के पहले ई-वेस्ट Eco Park को मंजूरी दी तो किस ने E-Waste Eco Park को मंजूरी दी तो Delhi ने E-Waste Eco Park को मंजूरी दी है बारत का पहला राज बन गया है जिसने E-Waste Eco Park को मंजूरी दी तो बस ये थे आज आज आपके Top 10 Questions I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी आपको वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन को आउन करें जिससे की आने वाले नोडिविगेशन आपको बिलते रहें अच्छा एची और कि मैंने आपको देखिया आज राजवयस्था का वीडियो दिया है पार्ट फाइब है उसमें और उसमें मैंने स्वतनता का अधिकार और सोशल के विरुद अधिकार इन दोनों को कवर किया है अगर आपने वीडियो नहीं देखी हो तो प्लीज जाहिए मेरे प्लेइलिस्ट में एक लाइन से वीडियो होगी वहाँ पर पांचोवा जो है लेटेस्ट में वह राजवयस्था होगा उसको प्लीज चाहिए देखिए यदि आपको वो वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज उसको लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा चलिए आज का कुश्चन देख लिती है आज का कुश्चन है कि पाकिस्तान की पहली मैला मुख्यन अधीश कौन मनी है आपके आप्शन है केतन जी ब्राउन माया एंजलो बीवी नागरतना आईशा मलिक सेकंड कुश्चन है किस वर्ष इसरो ने चंद्रयान सेकंड लाउंच किया था आपके आप्शन है 2018, 2019, 2020 and 2021 ये थे आपके कुश्चन आप कबेंड के माध्यम से मुझे आंसर बताईएगा ठीक है और देखें जनवरी मां का मैंने आपको औरड़ी वीडियो दे रखी है तीन पार्ट में जनवरी का मैंने वीडियो दिया था और चौथा जो पार्ट था उसमें हमने मोस्ट इंपॉर्टन कुश्चन को रखा हुआ है अगर आपने वीडियो ना देखी हो तो प्लीज चाहिए और उस वीडियो को जरू देखिएगा कोई भी एक्जाम होगा उस वीडियो को बिना देखे न जाएए क्योंकि बहुत इंपॉर्टन इंपॉर्टन वहां कोश्चन दिये गए है जो वीडियो जो आपकी चौथी वीडियो इसकी जनुरी मा की जो पचास कोश्चन की मैं बात कर रहा हूँ पंदर या बीस के अंदर ही है वो वीडियो है अराम से देखी लिए जनुरी मा का इससे आपका करेंट अफेर्स तयार हो जाएगा फर्वरी मा का मैं शुरू ही कर रहा हूँ इसमें तो रोज आप इसको नोट डाउन करते रहिएगा और अपना नोट बनाते रहिए ठीक तो बस आज के लिए इतना है फिर मिलते हैं थैंक यू